Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। हम देख रहे हैं कक्षा 12 अर्थशास्त्र का एक बहुत इंपॉर्टेंट Chapter, खुली अर्थव्यवस्था और समष्टि अर्थशास्त्र, यानी open economy and the macro economics. अब इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आज मैं फिर आपके सामने उपस्थित हूं और वो टॉपिक है भुगतान संतुलन तथा व्यापार संतुलन में अंतर, यानी difference between the balance of payment and balance of trade. ये बहुत ज्यादा पूछे जाने वाला टॉपिक है, न सिर्फ class 12th में बल्कि कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में भी इसके डिफरेंसेस के साथ खेलकर SSC, UPSC, banking, one day examinations में बार बार सवाल पूछे जाते हैं। तो आइए इस टॉपिक को आज के सेशन में समझने का प्रयास करते हैं और डिफरेंसेस, टेबल के डिफरेंसेस से बिल्कुल क्लियर एंड क्रिस्टल करते हैं। एक और बात इंपॉर्टेंट रूप से आपको ध्यान रखनी है, वो ये कि Magnet Brains hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर हिंदी माध्यम में आप कक्षा 6 से 12 तक की सारी शिक्षा बिल्कुल निःशुल्क प्राप्त कर सकते हैं। आप किसी स्टेट बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो या सीबीएसई बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो, आपके सारे टॉपिक, सारे चैप्टर्स का full coverage Magnet Brains Hindi पर किया जाता है बिल्कुल निःशुल्क। यानी एक या दो चैप्टर पढ़ने के बाद आपको किसी सब्सक्रिप्शन या पैसे भर के पढ़ाई करने के लिए नहीं बोला जाएगा, पूरी की पूरी शिक्षा बिल्कुल निःशुल्क है। तो इसी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के साथ स्टार्ट करते हैं ये इंपॉर्टेंट टॉपिक कि व्यापार संतुलन और भुगतान संतुलन में क्या अंतर है, इसका क्या बेसिक डिफरेंस दिखाई देता है। अब देखिए, इसलिए हमने इसको एक टेबल के थ्रू करने का प्रयास किया है जिससे आपको बिल्कुल समराइज वे में ये सारी चीजें पता चल जाए। इससे पहले हमने भुगतान संतुलन की चर्चा करते समय उसकी चर्चा की है, व्यापार संतुलन की अलग से चर्चा की है, इसको आप जरूर देख लेंगे सेशंस में। लेकिन एक समराइज वे में हम इन दोनों का अंतर देखने का प्रयास करते हैं जिससे आपका एक क्विक रिविजन भी हो जाए और इस कंसेप्ट से आपके सारे पॉइंट्स दूर हो जाए। अब देखिए, एक मैं आपको और चीज, चूंकि हमने Chapter पहले से शुरू किया, मैं आपको बताता रहा हूं कि भुगतान संतुलन क्या है, एक बहुत ही ब्रॉड कंसेप्ट है। इस बात को आप दिमाग में बैठा के चलिए कि जो balance of payment है, जो भुगतान संतुलन है, वो अपने आप में एक ब्रॉडर कंसेप्ट है, जबकि आपका जो व्यापार संतुलन है वो उसका एक सबसेट है, उसका पार्ट है। कैसे? भुगतान संतुलन में क्या है कि दृश्य मदें, अदृश्य मदें, यानी कि विजिबल आइटम्स, इनविजिबल आइटम्स, इसके साथ साथ <clears throat> sorry unilateral payments और पूंजीगत सारी चीजें इसमें शामिल की जाती हैं। उसमें से एक चीज केवल दृश्य मद यानी विजिबल गुड्स का इंपोर्ट एक्सपोर्ट जब हम निकाल के उसका बैलेंस करते हैं, उसका इंपोर्ट एक्सपोर्ट की तुलना करते हैं, तो हम व्यापार संतुलन में जाते हैं। यानी भुगतान संतुलन का ही एक भाग व्यापार संतुलन है। इस बात को आप ध्यान रखेंगे और जब ये दिमाग में रहेगी बात तो आप डिफरेंस इजीली कर लेंगे, इसमें कहीं कोई समस्या नहीं आएगी। ठीक है, हाँ, ये बात जरूरी है कि व्यापार संतुलन की चर्चा क्यों की जाती है। व्यापार संतुलन की चर्चा इसलिए की जाती है कि पूरी दुनिया का जो इकोनॉमिक स्टेटस है वो इस बात से चेक किया जाता है कि किसी देश का इंपोर्ट एक्सपोर्ट कैसा है। तो हम सारे ट्रांजैक्शंस में से जब केवल गुड्स का इंपोर्ट एक्सपोर्ट देखने का प्रयास करते हैं तब व्यापार संतुलन की तरफ अपनी निगाह डालते हैं। आइए इन डिफरेंसेस को थोड़ा देखते हैं। तो अगर अंतर का आधार हम व्यापकता बना लें, यानी कितना, कौन सा इसका, किसका व्यापकता, किसकी ब्रॉडिटी ज्यादा है, तो अब व्यापार संतुलन की अगर बात करें तो व्यापार संतुलन में केवल वस्तु के आयात निर्यात, क्या किया जाता है, केवल वस्तु के आयात और निर्यातों को ही शामिल किया जाता है। भुगतान संतुलन में क्या होता है, केवल वस्तुओं के आयात निर्यात को ही शामिल नहीं किया जाता। और क्या क्या रहता है इसमें, सेवा, ठीक, सर्विसेज, और क्या रहता है, एक पक्षीय भुगतान, ठीक, और क्या रहता है, पूंजी अंतरण यानी पूंजी वाले ट्रांजैक्शंस। तो इसमें काफी चीजें रहते हैं, ये ज्यादा व्यापक है, ये ज्यादा ब्रॉडर है। अगर मदें या आइटम्स की बात करें तो इसमें केवल दृश्य मदें या जिसको हम कहते हैं केवल विजिबल आइटम्स रहती हैं। क्या रहती हैं? केवल विजिबल आइटम्स रहते हैं, ठीक है, इसमें केवल विजिबल आइटम्स रहते हैं। जबकि इसमें क्या होता है, विजिबल और इनविजिबल दोनों आइटम्स को हम रखते हैं भुगतान संतुलन में। तो व्यापार संतुलन एक हमने देखा कि एक इसका दायरा छोटा है और इसका देखा कि व्यापकता ज्यादा है, लेकिन इसमें क्या देखा हमने, केवल देखा कि विजिबल आइटम्स है और इसमें इनविजिबल आइटम्स है, ठीक है। ये निर्यातों को आप कर लीजिए, ठीक है, आयात और निर्यात, ठीक है, दोनों को शामिल किया जाता है। और एक चीज आप ध्यान रखिए कि इसमें केवल दृश्य मदें और इसमें अदृश्य मदें दोनों रहती हैं। क्षेत्र अगर बात करें तो व्यापार संतुलन का क्षेत्र बहुत सीमित या लिमिटेड है, इसका क्षेत्र बहुत विस्तृत है, क्योंकि जाहिर सी बात है इसमें ज्यादा से ज्यादा ट्रांजैक्शंस को इंक्लूड किया जाता है या ज्यादा से ज्यादा ट्रांजैक्शंस को रखा जाता है। अच्छा, अगर अंग की बात करें तो व्यापार संतुलन भुगतान संतुलन का ही एक अंग है, या the balance of trade is a part of balance of payment, इस बात को हमेशा ध्यान रखेंगे। और भुगतान संतुलन व्यापक है क्योंकि व्यापार संतुलन इसका एक भाग है, इस बात को बिल्कुल जरूरी रखना है। क्यों भाग है? क्योंकि जब हम भुगतान संतुलन के चार हिस्से लिखते हैं, वस्तु, सेवा, एक पक्षीय भुगतान और पूंजी, तो उसमें से वस्तु वाला जो भाग है केवल उसको अगर निकाल के आयात निर्यात देखते हैं तो वहां से balance of trade निकल जाता है। लेकिन इसमें क्या है, इसमें सारी चीजें व्यापकता से रहती हैं। अगर संतुलन की बात करें तो व्यापार संतुलन अनुकूल या प्रतिकूल हो सकता है, ये बिल्कुल ठीक बात है। जैसे मान लीजिए व्यापार संतुलन अनुकूल प्रतिकूल कब होगा, तो जब व्यापार संतुलन क्या होगा, जब एक्सपोर्ट ज्यादा होगा और इंपोर्ट कम होगा तो उसको हम संतुलन अनुकूल व्यापार संतुलन कहते हैं, ठीक। व्हेन, जब आयात कम हो निर्यात ज्यादा हो तो अनुकूल व्यापार संतुलन है, it is called a favourable balance of trade. और अगर मान लीजिए कि निर्यात कम है और आयात ज्यादा है तो प्रतिकूल व्यापार संतुलन होता है, उसको कहते हैं क्या, अनफेवरेबल balance of trade. लेकिन व्यापार संतुलन सदैव संतुलित रहता है। सदैव संतुलित का मतलब क्या है, जो भी डिफरेंसेस आते हैं ना डेबिट और क्रेडिट में, उसको ऋण के माध्यम से पूरा कर लिया जाता है, जैसे बैलेंस ऑफ, जैसे बजट में हम करते थे, है ना। तो व्यापार संतुलन यानी कि the balance of payment is always balanced but balance of trade में बी द फेवरेबल और अनफेवरेबल, यानी व्यापार संतुलन अनुकूल और प्रतिकूल हो सकता है, लेकिन भुगतान संतुलन हमेशा संतुलित रहता है। उपयोग की बात करें तो इसका आर्थिक विश्लेषणों और निर्णयों में कम उपयोग है और इसका अधिक उपयोग है, इसमें कोई दो राय नहीं है। आर्थिक विश्लेषण करते समय व्यापार जो संतुलन है इसका उपयोग है, लेकिन उतना व्यापक नहीं है, केवल वस्तुओं के आयात निर्यात से ही संबंधित है। लेकिन इसमें हम काफी चीजें देखते हैं कि वस्तुओं के आयात निर्यात की क्या स्थिति है, सेवाओं के आयात निर्यात की क्या स्थिति है। और आप जानते हैं कि आजकल पूरी इकोनॉमी सर्विस इकोनॉमी ज्यादा हो रही है, telecommunication, internet, transportation, insurance, banking, ये सब क्या है, अदृश्य मदें हैं जो इसमें रहती हैं, इसमें नहीं रहती हैं।
तो आर्थिक निर्णय जो लेने होते हैं, किसी देश से कितना ऋण लिया है, कितना इन्वेस्टमेंट आ रहा है, कितना निवेश हम बाहर कर रहे हैं, एफडीआई क्या आ रही है, तो जितने इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक डिसीजंस लेने होते हैं उसमें ज्यादा महत्व तो भुगतान संतुलन या बैलेंस ऑफ पेमेंट का है, जबकि कम योगदान व्यापार संतुलन या balance of trade का है। इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। अगर विश्लेषण की बात करें तो यह किसी देश की भुगतान स्थिति का केवल आर्थिक विश्लेषण है। It is only economic analysis, क्योंकि इसमें वस्तुओं का आयात निर्यात हो रहा है और इसमें क्या है, ये संपूर्ण विश्लेषण है। किसी देश के भुगतान स्थिति जो होती है वहां का संपूर्ण स्थिति है। संपूर्ण विश्लेषण क्यों है? क्योंकि वहां सेवाएं भी हैं, वहां एक पक्षीय भुगतान भी है, यानी कोई देश उपहार किसी को दे रहा है, कोई देश जो है वो बाहर से कितने लोग हमारे कमाने गए हैं और कितना पैसा भेज रहे हैं, इस स्थिति की भी चर्चा की जाती है। हमारे प्रवासी भारतीय कितने हैं, क्या कारण है कि हमारा एम्प्लॉयमेंट नहीं है कि उनको बाहर जाना पड़ रहा है ना, संपूर्ण विवरण। तो कल्चर, इकोनॉमी, सारी चीजें इसमें शामिल रहती हैं। इसके अलावा इन्वेस्टमेंट की क्या स्थिति है, क्या हमारे यहाँ ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में कोई समस्या है, क्या हमारे यहाँ उन समस्याओं को दूर करने का हम कुछ कर सकते हैं। तो उसमें एक, इसमें जो होता है, इसमें पॉलिसी एनालिसिस भी होती है। कुल मिला के यह है कि नीति विश्लेषण भी है, इसमें केवल आर्थिक विश्लेषण है। इसमें आर्थिक और नीतिगत दोनों तरह के विश्लेषण दिखाई पड़ते हैं। किसमें? भुगतान संतुलन में। प्रभाव की अगर बात करें तो यदि व्यापार संतुलन देश के पक्ष में नहीं है तो यह विशेष चिंतन ही नहीं होता। मतलब ये है, देखिए ऐसा नहीं है कि बहुत टेंशन की बात नहीं, लेकिन बहुत ज्यादा टेंशन नहीं है अगर थोड़ा इंपोर्ट ज्यादा एक्सपोर्ट कम भी है तो। लेकिन अगर भुगतान संतुलन संतुलन में ना हो तो बहुत समस्या आ जाएगी, है ना। यानी कि इसका मतलब कि कई तरह के ट्रांजैक्शंस में आप पीछे हैं। यहां तो केवल इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात रहती है, यहां ओवरऑल ट्रांजैक्शंस की बात होती है और देश की स्थिति पर फिर प्रतिकूल प्रभाव पड़ने लगता है। तो अगर हम इसका एक निचोड़ निकालना चाहें तो हम ये कह सकते हैं कि भुगतान संतुलन व्यापार संतुलन से बहुत ही व्यापक स्थिति की बात चर्चा की जाती है। इसकी व्यापकता, इसका रीच बहुत बड़ा है जो कि व्यापार संतुलन से बड़ा है। और व्यापार संतुलन एक भुगतान संतुलन का भाग है जो भुगतान संतुलन के दृश्य मध्य, यानी goods and services, sorry goods का जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट है, वस्तुओं का जो आयात निर्यात है, केवल उसके कंपैरिजन को हम व्यापार संतुलन कहते हैं। यानी कितना आयात हुआ, कितना निर्यात हुआ, इस बीच के अंतर को हम व्यापार संतुलन कहते हैं। और यहां पर आयात निर्यात वस्तुओं का भी, सेवाओं का भी, एक पक्षीय भुगतान का भी और पूंजी खाते का भी। तो बहुत बड़ा व्यापक पॉइंट balance of payment होता है। इसको बीओपी इंग्लिश में कहते हैं, बैलेंस ऑफ पेमेंट, और इसको अक्सर बीओटी से दिखाते हैं, balance of trade. अभी आ, कई परीक्षाओं में ऐसा देखा गया है कि क्या balance of trade या व्यापार संतुलन में सेवाएं शामिल की जाती हैं? नहीं। अदृश्य मध्य शामिल की जाती हैं? नहीं। इन बातों का बिल्कुल ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए, तो ये इंपॉर्टेंट डिफरेंस मुझे आपसे शेयर करना था इस छोटे से सेशन में कि आपको व्यापार संतुलन और भुगतान संतुलन का अंतर समझ में आना चाहिए। I hope कि ये पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और अगर इसमें कोई डिफरेंस होगा, इसमें कोई कंफ्यूजन होगा तो भी जरूर हमें सूचित करिएगा। एक बात का विशेष रूप से ध्यान रखना है स्टूडेंट्स की Magnet Brains की अपनी वेबसाइट भी है, magnet brains dot com. इस वेबसाइट पर आकर आप कक्षा 6 से 12 तक की कोई भी क्लास सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मान लीजिए एग्जांपल के लिए अगर क्लास 12 आपने सेलेक्ट कर लिया Hindi Medium, तो मेरे साथ आप इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल और अर्थशास्त्र की महत्वपूर्ण पढ़ाई कर सकते हैं फुल सिलेबस फुल कोर्स के साथ, जैसे गणित की कर सकते हैं और सब्जेक्ट की भी कर सकते हैं, जो भी आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको कंप्लीट Chapter रिवीजन, छोटे छोटे टॉपिक वाइज वीडियोस हर Chapter के, NCERT solution, MCQs, previous year questions, most important question, सारी चीजें वेबसाइट पर क्रमबद्ध तरीके से लगाई गई हैं ताकि आपको भटकना ना पड़े और इजीली आप पढ़ाई कर सकें। और खास बात यह कि वेबसाइट पर पढ़ें या यूट्यूब पर, आपकी सारी की सारी शिक्षा कक्षा 6 से 12 तक की बिल्कुल निःशुल्क है। कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है। बस आपको एक छोटा सा काम करना है कि लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए ताकि हम आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस लेकर आते रहें। इस वीडियो को भी आप जरूर लाइक करिए, शेयर करिए और इसमें कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं स्टूडेंट्स अगले सेशन में, तब तक अपना बहुत ध्यान रखिए। Take care, bye bye.